नमस्कार विद्यार्थियों, Rishikul Online School में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज हम अपनी हिंदी कक्षा में बच्चे काम पर जा रहे हैं कविता की पुनरावृत्ति करेंगे। उसकी कविता के मुख्य मुख्य जो बिंदु हैं उन पर चर्चा करेंगे। तो बच्चों, कविता है, कोहरे से ढकी सड़क पर बच्चे काम पर जा रहे हैं। सुबह सुबह बच्चे काम पर जा रहे हैं। हमारे समय की सबसे भयानक पंक्ति है यह। भयानक है इसे विवरण की तरह लिखा जाना, लिखा जाना चाहिए इसे सवाल की तरह। प्रथम जो काव्यांश है, इस काव्यांश में कवि कहता है कि सर्दी के मौसम में सुबह जब सड़क पर कोहरा छाया हुआ है, उस समय छोटे बच्चे काम पर जा रहे हैं। यह उम्र उनके स्कूल जाने और खेलने की है, लेकिन इस समय उन्हें ना तो खेलने को का उनके पास समय है और ना ही स्कूल जाने का। उन्हें इस समय काम पर जाना पड़ रहा है। तो कवि कहता है कि यह पंक्ति, कौन सी पंक्ति? बच्चे काम पर जा रहे हैं, यह पंक्ति बहुत भयानक है, लेकिन इससे भी भयानक तो वह है जब इसे एक साधारण रूप में लिखा जाए। इस पंक्ति को अगर साधारण रूप में लिखा जाएगा, एक सामान्य बात की तरह लिखा जाएगा, तो यह इतनी प्रभावशाली नहीं हो सकती। तो कवि का सुझाव है कि इस पंक्ति को लिखा जाना चाहिए कि आखिर बच्चे काम पर क्यों जा रहे हैं। तो काव्यांश नंबर दो देखिए। क्या अंतरिक्ष में गिर गई हैं सारी गेंदें? क्या दीमकों ने खा लिया है सारी रंग बिरंगी किताबों को? क्या काले पहाड़ के नीचे दब गए हैं सारे खिलौने? क्या मदरसों की, क्या ढह गई है भूकंप में सारे मदरसों की इमारतें? कहता कि जो गेंद बच्चों को खेलने के लिए मिलनी चाहिए थी वो मिल नहीं रही है। क्या वो सारी अंतरिक्ष में चली गई हैं, अर्थात वो खत्म हो गई? क्या दीमकों ने खा लिया है सारी रंग बिरंगी किताबों को? बच्चों को किताबें पढ़ने के लिए नहीं मिल पा रही हैं, इसका अर्थ है कि सारी किताबें दीमक द्वारा नष्ट कर दी गई हैं। और जो खिलौने हैं जो बच्चों को खेलने के लिए मिलने चाहिए वो नहीं मिल पा रहे हैं। क्या वे सारे खिलौने पहाड़ के नीचे दब गए हैं? और इसके अतिरिक्त क्या सारी इमारतें, मदरसों की इमारतें भूकंप में ढह गई हैं, जहां बच्चों का जाना नसीब नहीं हो पा रहा है?
तो बच्चों सुबह सुबह कोहरे से ढकी सड़क में बच्चे काम पर जाने को मजबूर हैं और यह समय काम पर जाने का नहीं है, बल्कि यह समय उनके पढ़ने का है, खेलने का है, अपने शारीरिक और मानसिक विकास को तैयार करने का है। लेकिन इसके बावजूद भी उन छोटे बच्चों को जिनकी आर्थिक क्षमता ठीक नहीं है, जिनके परिवार में दो समय की रोटी का जुगाड़ नहीं है, तो उन्हें इसका प्रबंध करने के लिए काम पर जाना पड़ रहा है। वे छोटे बच्चे अपने जो शरीर है, शारीरिक बल से ज़्यादा काम उठाते हैं, काम करते हैं, तो इनसे उनका शारीरिक और मानसिक विकास दोनों ही रुक जाते हैं। क्योंकि बच्चे को अच्छा खाने के लिए, अच्छा खेलने के लिए मिले तो उसका शारीरिक और मानसिक दोनों का बराबर परवरिश होती है। लेकिन अगर ये ना मिले तो उन्हें जो है शारीरिक और मानसिक रूप से उनका विकास रुक जाता है, जो देश के लिए हानिकारक है। क्योंकि देश को एक अच्छा नेता तभी मिल सकता है जब वह पढ़ा लिखा होगा और स्वस्थ होगा। तो इसलिए हमें इन सब बातों को ध्यान में रखना चाहिए और जो छोटे बच्चे हैं उनकी पढ़ाई और उनके स्वास्थ्य की तरफ पूरा ध्यान देना चाहिए, ताकि वो अपने स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए, अपने शारीरिक विकास और मानसिक विकास को ध्यान में रखते हुए अपनी परवरिश में करें, उनको अच्छा करें, ताकि हमारे देश को एक अच्छा नागरिक मिल सके और हमारे देश का एक जो है वे उन्नति में सहायक हो सके।